हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। This is me Faiqa Hassan. कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। खुशामदीद again with a brand new video. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक सिंपल, अच्छी और affordable skin care routine for teenager girl, जो कि आप फॉलो कर सकती हैं या फिर अपनी बहन, कज़न्स, बेटियों के साथ शेयर कर सकती हैं। मैंने ये वीडियो बनाने में थोड़ा टाइम लिया क्योंकि मेरी कोशिश ये थी कि मैं वो प्रोडक्ट्स इस वीडियो में आज आप लोगों को सजेस्ट करूँ, रिकमेंड करूँ जो कि थोड़ी AFFORDABLE भी हों और प्लस आराम से मिल भी जाए। मैंने कोशिश किया, मुझे नहीं पता कि आज की तारीख में उनकी एग्जैक्ट प्राइस क्या है क्योंकि डॉलर रेट आगे पीछे होता रहता है तो उनकी प्राइसेस भी आगे पीछे होती रहती हैं। बट मेरी कोशिश थी कि ड्रग स्टोर प्रोडक्ट्स ही रिकमेंड करूँ। तो चलते हैं, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर करें अपनी कज़न्स के साथ जो स्कूल गोइंग हैं, कॉलेज गोइंग है, और साथ ही मेरे चैनल को SUBSCRIBE करके इंस्टाग्राम पर भी मुझे जल्दी से फॉलो कर लें। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, ये बताने से पहले कि रूटीन आपकी क्या होनी चाहिए, मैं आपको अपना एक्सपीरियंस भी बताऊंगी कि मैंने एज अ teenager क्या गलतियां की हैं और उनका नतीजा कितना बुरा होता है। मैं श्योर हूँ आप में से काफ़ी लड़कियाँ ये करती होंगी अभी भी, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी ताकि अगर आप वो मिस्टेक्स कर रही हैं तो उनको स्टॉप्स कर दें, अगर करने का सोच रही हैं तो वो ना करें, ठीक है। तो वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तीन तरह की स्किन टाइप्स के लिए मैं आपको रूटीन बताऊंगी, oily, ड्राई और normal. जिसकी जो स्किन टाइप है वही रूटीन फॉलो कर ले। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं oily skin से। तो oily skin लड़कियों के लिए मैं तीन स्टेप्स बताऊंगी, इवन ड्राई, normal सबके लिए तीन स्टेप की रूटीन बताना चाहूँगी मैं, क्योंकि तीन स्टेप की रूटीन ही इस एज में जितने कम प्रोडक्ट्स आप अपनी स्किन पे लगाएं उतना ही बेस्ट है। तीन स्टेप की रूटीन आपकी होनी चाहिए, क्लेंजर, मॉइस्चराइज़र, सनब्लॉक। इसके अलावा आपको ज़रूरत नहीं है कि आप एक्स्ट्रा चीज़ें ख़रीद के अपने मुंह पे लगाएं और अपनी स्किन का बैरियर ख़राब करें। हम स्टार्ट करते हैं oily skin से और मैं बताऊंगी सबसे पहले आपको क्लेंज़र। ये क्लेंज़र बहुत अच्छा है, प्लस आपको इस आपकी स्किन अगर oily है तो आपने वो क्लेंज़र यूज़ करना है जो कि फॉर्मिंग क्लेंज़र हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा कोई हाइड्रेटिंग मिल्की क्लेंज़र आपने यूज़ नहीं करने, आपने फॉर्मिंग क्लेंज़र यूज़ करने। आप ये वाला ले सकती हैं आराम से, आपको नाहिद या इम्तियाज़ वगैरह पे मिल जाएगा, ऑनलाइन भी ले सकती हैं, स्टोर्स पे जाके भी ले सकती हैं। या उसके अलावा अगर अगर आपके घर के पास कोई ऐसा स्टोर है जहाँ पे अच्छे प्रोडक्ट्स मिलते हैं और आपको पता है कि वहाँ पे ऑथेंटिक प्रोडक्ट्स होते हैं तो आप वहाँ से भी ले सकती हैं। सेकेंड स्टेप आ गया मॉइस्चराइज़र, जो कि oily skin या एक्नी प्रोन वाली लड़कियाँ ये समझती हैं कि हमारी स्किन oily है या ऑलरेडी इतना ऑयल है स्किन पे तो हमें मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं है, जो कि आपकी सबसे बड़ी गलती होती है। स्किन कैसी भी हो, मॉइस्चराइज़र बहुत ज़रूरी है हमारे स्किन बैरियर को प्रोटेक्ट प्रोटेक्ट करने के लिए। बस आपने करना ये है कि आपने वो मॉइस्चराइज़र लेना है जो कि ऑयल फ्री हो, यानी कि वाटर बेस हो। जैसे कि ये वाला मॉइस्चराइज़र आप ले सकती हैं, बहुत ज़बरदस्त है, प्लस ये आपका दो तीन महीने आराम से चलेगा, ठीक है। आपको मैं अभी प्रोडक्ट्स बता रही हूँ, इनको यूज़ कैसे करना है वो मैं वीडियो के लास्ट में बताऊंगी। तो आपका क्लेंजर भी हो गया, मॉइस्चराइज़र भी हो गया, अब आ गई बारी सनस्क्रीन की। सनस्क्रीन मैं हर किसी को सोलरिस की सनस्क्रीन सजेस्ट करती हूँ क्योंकि ये सस्ती भी है, छः सौ से सात सौ तक की है, चलती भी बहुत है और सबसे बेहतरीन चीज़ ये है कि ये आराम से pakistan में भी मिल जाती है।
आपका अल्लाह भला करे, आपका <laughs> फार्मेसी हो गई, आपकी सुपर मार्केट्स वगैरह हो गई, हर जगह मिल जाती है। अगर आपकी एक्सट्रीम oily skin है तो आप ये लें, ये वाली सनस्क्रीन लें। ये केमिकल है, फिज़िकल तो नहीं है, लेकिन कोई सनस्क्रीन यूज़ ना करने से बेहतर है कि आप कुछ यूज़ करें। स्पेशली आप लोग कॉलेज जाती हैं, स्कूल जाती हैं तो सन ब्लॉक की आपको ज़रूरत है बहुत ज़्यादा। सन ब्लॉक के बगैर आपकी रूटीन बिल्कुल बेकार है, तो आप ये ले लें। और अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा oily नहीं है, माइनर सी oily है या कॉम्बिनेशन है, तो फिर आप ये रेड वाला इनका सन ब्लॉक लें, ये ज़्यादा अच्छा है, बट इसमें थोड़ी सी वाइट कास्ट है। तो अब आपके ऊपर है कि अगर बहुत ज़्यादा oily है तो वाइट वाला ले लें, नॉर्मल oily है या कॉम्बिनेशन है तो फिर ये रेड वाला ले लें। अब बारी आ जाती है dry skin की। Dry skin की routine भी सेम है, क्लेंज़र, मॉइस्चराइज़र और सन ब्लॉक, लेकिन प्रोडक्ट्स डिफरेंट डिफरेंट हैं। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो ज़रूरी है कि आप क्लेंज़र वो यूज़ करें जो हाइड्रेटिंग हो। ये वाला क्लेंज़र बहुत अच्छा है फॉर dry skin. अच्छे से अपनी स्किन को आपने क्लेंस करना है twice a day. Second step पे आ गया मॉइस्चराइज़र। मॉइस्चराइज़र जो है dry skin वाली लड़कियों के लिए बे इंतहा ज़रूरी है, मतलब के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बगैर आपकी स्किन ज़ाहिर सी बात है ऑलरेडी ड्राई है, फिर आप उसमें मॉइस्चराइज़र नहीं लगा रही हैं तो वो फिर कैसे होगा, आपकी स्किन तो फिर बेकार ही होनी है बिल्कुल। तो आपने वो मॉइस्चराइज़र लेना है जो कि क्रीम वाले हों, लोशन वाले नहीं लेने। क्रीम वाले जो हैं वो ज़्यादा इफेक्टिव हैं फॉर dry skin. ये वाला मॉइस्चराइज़र बहुत अच्छा है और आराम से ये हर जगह pakistan में मिल भी जाता है, तो आप ये लें। उसके बाद आ गई बात सनस्क्रीन की। तो सनस्क्रीन वैसे तो मैं आपको एक लिस्ट बता सकती हूँ, सजेस्ट कर सकती हूँ, लारोश पोजे, बायोडर्मा, लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ कि वो आपके pakistan में वहाँ कहाँ मिलेंगे। यहाँ पे तो ये फार्मेसी पे मिल जाते हैं, लेकिन वहाँ पे मुझे नहीं पता कि वो कहाँ मिलेंगे और कितने के मिलेंगे। तो मैं इसलिए सोलरीज़ का ही शेयर आपको रिकमेंड करूँगी, सस्ता भी है और प्लस आ, चलता भी काफ़ी है। तो ये रेड वाला ले लें अगर आपकी स्किन ड्राई है तो। थर्ड आ गई normal skin. आप बहुत ब्लेस्ड हैं कि आपकी स्किन नॉर्मल है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी अपने फेस पे लगा लें। आपने क्लेंज़र करना है यूज़, फिर आपने moisturiser, then again sunscreen. Cleanser ये वाला बहुत अच्छा है for normal skin girls, normal या कॉम्बिनेशन स्किन, आप ये वाला ले सकती हैं। सेकंड स्टेप पे आ गया मॉइस्चराइज़र। तो मॉइस्चराइज़र अगर आपकी स्किन नॉर्मल है तो कोशिश करें बहुत क्रीमी थिक मॉइस्चराइज़र्स यूज़ यहाँ ना करें, हो सकता है उससे आपको फ्यूचर में एक्नी हो जाए। तो सिंपल ये वाला मॉइस्चराइज़र आप यूज़ करें। थर्ड आ गया सनस्क्रीन। सनस्क्रीन अगेन मैं आपको रेड वाला ये सोलरीज का ही शेयर करूँगी, सजेस्ट करूँगी। तो ये आपकी रूटीन हो गई तीन स्टेप की, तीनों स्किन टाइप के लिए। अब बात आ जाती है कि आपने इनको कैसे जो है करना है रूटीन, एएम की रूटीन और पीएम की रूटीन, वो भी मैं आपको बता दूँ। सबसे पहले बात कर लेते हैं सुबह की। आपने सुबह उठ के, ठीक है, अपना फेस वॉश करना है। मतलब जो मैंने आपको क्लेंज़र सजेस्ट किए हैं उसमें से कोई भी क्लेंज़र आप ले लें अपनी स्किन के हिसाब से। आपने सुबह उठना है और क्लेंज, अपनी स्किन को क्लेंस करना है कम से कम एक मिनट तक, ठीक है। उसके बाद फेस वॉश कर लें सादे पानी से। उसके बाद आपने लगाना है मॉइस्चराइज़र, ठीक है। मॉइस्चराइज़र लगाने के बाद फिर आपने अपना लगाना है सन ब्लॉक। आप स्कूल जाती हैं, कॉलेज जाती हैं या कहीं नहीं भी जाती हैं, घर में रहती हैं, तब भी बहुत ज़रूरी है कि आप सन ब्लॉक यूज़ करें, ठीक है। ये तीन स्टेप्स की रूटीन आपकी हो गई सुबह में।
रात में भी वही रूटीन है, लेकिन रात में सन ब्लॉक नहीं है। रात में बस आपने एक चीज़ ऐड करनी है, वो है डबल क्लेंजिंग। डबल क्लेंजिंग के ऊपर मैंने अभी लेटेस्ट एक यूट्यूब की वीडियो यूट्यूब पे शॉर्ट वीडियो शेयर की, जिसमें मैंने आपको डबल क्लेंजिंग करके बताई है। सिंपल अल्फाजों में आपने कोई भी माइसेलर वाटर लेना है, ये ले लें, ये नहीं, ये थोड़ा सा महंगा है तो गार्नियर का ले लें, दो सौ दो सौ से तीन सौ का मिलता है, ज़्यादा से ज़्यादा चार सौ का हो गया होगा। तो आप माइसेलर वाटर ले लें गार्नियर का, कॉटन पैड के ऊपर निकाल के अच्छे से अपनी स्किन को साफ़ कर लें। भले आपने मेकअप किया है, नहीं किया, कुछ लगाया है, नहीं लगाया, आप किचन में जाती हैं, बाहर जाती हैं, आपकी स्किन के ऊपर मिट्टी वगैरह जाती है, तो आपने पहले अच्छे से स्किन को क्लेंस करना है, उसके बाद फिर जो आपका क्लेंजर है, फेस वॉश है, उससे आपने अपनी स्किन को क्लेंस करके धो लेना है। ये होती है डबल क्लेंजिंग। फिर सिंपल उसके बाद मॉइस्चराइज़र लगाएं और सो जाएं, ठीक है। ये रूटीन है हर स्किन टाइप के लिए। एक टिप मैं यहाँ पे शेयर करूँगी, अगर आपकी स्किन बहुत ड्राई है तो आपकी स्किन जब थोड़ी सी गीली हो क्लेंस क्लेंजिंग करने के बाद, जब हल्की सी वो गीली हो तो आप उसके ऊपर मॉइस्चराइज़र लगाएं, तो आपका जो मॉइस्चराइज़र है वो स्किन में लॉक हो जाएगा। ये टिप है उन लड़कियों के लिए जिनकी स्किन ड्राई है, तो उनकी स्किन जो है वो काफ़ी देर तक हाइड्रेट रहती है। उसी के साथ साथ फेस को वॉश करने के बाद रगड़ना नहीं है, तौलिया लेके एक अपना अलग से टॉवल बनाएं छोटा सा, उससे आपने फेस को टैप करना है, फेस को रगड़ना नहीं है। उसके अलावा स्क्रब, मास्क, ये सब आपको ज़रूरत नहीं है कि आप यूज़ करें। आ, इस एज में जितने कम प्रोडक्ट्स आप अपनी स्किन पे लगाएं ज़्यादा बेहतर है। हाँ, अगर आपकी स्किन पे एक्नी है तो फिर यह है कि आप अपनी स्किन के अंदर सैलिसिलिक एसिड का इस्तेमाल करें। मैं दी ऑर्डिनरी का सैलिसिलिक एसिड अपनी हर वीडियो में सजेस्ट करती हूँ, ये बहुत अच्छा है। इसके अंदर सैलिसिलिक एसिड है, एक्नी को काफ़ी हद तक रिड्यूस करता है, क्योंकि टीन एजिंग में एक्नी, पिंपल्स ये बहुत कॉमन है, सबको होते हैं। तो आप ये मास्क यूज़ कर सकती हैं हफ्ते में एक बार या दो बार, दस मिनट के लिए, उससे ज़्यादा नहीं। फेस वॉश कर लें, फिर क्लें वो मॉइस्चराइज़र लगाएं और सो जाएं, ठीक है। तो ये आप कर सकती हैं। उसके अलावा कोई भी अदर प्रोडक्ट्स आपको यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आपको आ, आपकी स्किन थोड़ी सी डल लग रही है, थोड़ी सी आपकी स्किन अनइवन हो रही है, तो वो तो आपने सन ब्लॉक लगाना ही है, डबल क्लेंजिंग भी करनी है, तो आप कोई D I Y remedy follow कर सकती हैं अगर ज़रूरत है, वो भी पंद्रह दिन में एक बार, हफ्ते में भी एक बार नहीं। तो जो टीनेजर गर्ल्स हैं, बस उनके साथ मेरी रिक्वेस्ट ये है कि कम प्रोडक्ट्स यूज़ करें, कम चीज़ें लगाएं, सन ब्लॉक सुबह में लगाएं, रात में डबल क्लेंजिंग करें। अब मैं आपको कुछ अपनी गलतियां बताती हूँ, जिसमें से सबसे बड़ी गलती है कि मैं रात को डबल क्लेंजिंग नहीं करती थी। मैं डेली बेसिस पे स्कूल जाती थी, कॉलेज जाती थी तो मॉइस्चराइज़र लगा हुआ होता था, सन ब्लॉक तो मैं तब लगाती नहीं थी क्योंकि मुझे पता ही नहीं था, तभी मेरी स्किन का बहुत बुरा हाल हुआ था। आपने ये मिस्टेक नहीं करनी है, मैं आपको उस चीज़ से अवेयर कर रही हूँ, मुझे उस वक्त कोई अवेयर करने वाला नहीं था, लेकिन आपने ज़रूर सन ब्लॉक यूज़ करना है। मैं जो भी उस चीज़ यूज़ करती थी फेस पे, लोशन लगा रही हूँ, कुछ भी फेस पे लगा रही हूँ, रात को बस जो नॉर्मल फेस वॉश होता है उससे मुँह धोती थी और सो जाती थी। मुझे ये होता था बस मेरी मेकअप मेरा या मेरी लोशन वगैरह वो स्किन पे से रिमूव हो चुका है, जो कि सबसे बड़ी हमारी गलती होती है। आपको माइसेलर वाटर या फिर क्लेंजर ऑयल जो मेकअप रिमूवर आते हैं मार्केट में, वो ज़रूर यूज़ करना है फेस वॉश करने से पहले, ताकि स्किन के ऊपर से जो भी चीज़ें हैं वो क्लेंज हो जाएँ।
सेकंड मिस्टेक मेरी होती थी कि मैं जो भी रेमेडी, जो भी चीज़ें मार्केट में नहीं आती थी वो ले लेती थी और अपनी स्किन पे अप्लाई करना शुरू कर देती। हालांकि ज़रूरत नहीं थी, लेकिन बस एक शौक़ होता है इस एज में, ये भी लगा लूँ वो भी लगा लूँ, तो उससे मेरी स्किन का जो बैरियर है वो ख़राब हो गया और मेरी एक्नी निकलना शुरू हो गई और वो ऐसी हुई कि फिर वो ख़त्म होना बहुत मुश्किल हो गई थी। तो आपकी अगर स्किन साफ़ सुथरी है तो आपको ज़रूरत नहीं है कि आप हर चीज़ अपने फेस पे अप्लाई करें। अगर आप बोलेंगे तो इंशाल्लाह मैं आपके साथ एक वीडियो शेयर करूँगी जिसमें मैं आपको मेकअप भी सजेस्ट करूँगी और ये बताऊँगी टीनेजर लड़कियों को किस तरह से मेकअप करना चाहिए ताकि उनको ब्रेकआउट्स वगैरह ना। तो आई होप मैं कोई भी चीज़ मैंने मिस नहीं की, मैंने सब कुछ बताया। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊँगी कि किस तरह से घर में होम रेमेडी के साथ आप अपने फेशियल हेयर्स रिमूव कर सकती हैं, तो ज़रूर वीडियो देखिएगा। उसी के साथ टीनेजर गर्ल्स के लिए मेरी यही रिक्वेस्ट है, तीन प्रोडक्ट सिर्फ तीन स्टेप्स की रूटीन फॉलो करें, कम चीज़ें लगाएं, जेंटल प्रोडक्ट्स यूज़ करें। अगर मैंने जो आपको चीज़ें सजेस्ट की हैं वो नहीं मिल रही सेम, तो उन जैसी चीज़ें आप जो है थोड़ा सा ख़ुद भी रिसर्च करें। आपके हाथ में मोबाइल है, थोड़ा सा गूगल करें और देखें आपके आसपास की जो स्टोर्स हैं वहाँ पे और कौन से प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। तो मैंने आपको थोड़ा सा गाइड कर दिया, आप थोड़ा सा आप होमवर्क ख़ुद भी करें और अपनी स्किन का ख्याल रखें। फिर भी कोई आपको सवाल है, कोई चीज़ समझ नहीं आई है तो मुझे आप नीचे कमेंट सेक्शन में या इंस्टाग्राम पे मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो अपना बहुत ज़्यादा आपने ख्याल रखना है, दुआ में मुझे याद रखना है और टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।